Hello students, Jagriti classes online platform पे आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ की एक्सरसाइज 3.3 को करेंगे। इसके अंदर हमें ग्राफ के साथ डील करने की जरूरत रहेगी। तो देखिए क्लास, तो हमारा सब-, सबसे पहला क्वेश्चन है वो कहता है इन विच क्वाड्रेंट और in which axis do the following points lie. इसका मतलब है ग्राफ के कौन से क्वाड्रेंट के अंदर ये हमारे कोऑर्डिनेट्स लाई करते हैं। इसको करने के दो तरीके रहते हैं हमारे पास। एक जो पहला मेथड है जिसके अंदर हम ग्राफ के अंदर प्लॉट करेंगे, फिर हम बोलेंगे कि सर ये हमारा first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर लाई कर रहा है। ठीक है, इस क्वेश्चन को करने के बाद मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिसके अंदर आप बिना प्लॉट किए बता सकते हो कि सर ये हमारे आंसर्स कौन से प्लॉट के अंदर लाई करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, that is सबसे पहला पार्ट है हमारा माइनस टू कॉमा फोर। अब आपको पता है स्टूडेंट्स that हमारा सबसे पहला कोऑर्डिनेट में ये पहला रहता है abscissa, that is on x axis, and another one is on y axis, that is called as ordinate. तो सबसे पहला है हमारे पास minus two, minus two it is with the negative sign. तो हम सबसे पहले जाते हैं एक्स एक्सिस के नेगेटिव पे, एक्स एक्सिस के negative, that is negative x axis पे आप माइनस टू को देखिए। सर ये रहा मेरा minus two, okay. And the next one is four, four is positive, उसे हमें ढूंढ-, किस पे ढूंढना है, वाई एक्सिस पे। ये मेरी है वाई एक्सिस, ये मेरी नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो यहाँ पे आया मेरे पास माइनस टू और यहाँ पे आया मेरे पास प्लस फोर। तो देखिए क्लास, अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ से परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर ऑब्जर्व करेंगे। कैसे, देखिए, और यहाँ से ऐसे। ये मेरा सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहले पॉइंट को प्लॉट कर रहा हूं, इसलिए मैं डैश लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, अदरवाइज आपको ये डैश वाली लाइन ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। तो देखिए ये दोनों मेरे कहां पे इंटरसेक्ट कर रही है, यहां पे इंटरसेक्ट कर रही है। तो यहां पे आप लिखोगे माइनस टू कॉमा फोर। एक बात हमेशा ध्यान रखना, आप कोई भी पॉइंट को प्लॉट करते हो तो ब्रैकेट के अंदर उसके कोऑर्डिनेट जरूर लिखें, ताकि एक बार आप वापस क्रॉस चेक कर लो, सर माइनस टू और फोर, चलो ठीक है। अब आप बात करते हैं सर ये मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये मेरा सेकंड क्वाड्रेंट, ये मेरा third quadrant and this one is my fourth quadrant. तो अब देखिए क्लास, ये मेरे कौन से क्वाड्रेंट के अंदर आ रहा है, ये मेरे आ रहा है सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर। तो पहला मेरा माइनस टू कॉमा फोर चला गया मेरे सेकंड क्वाड्रेंट में। अब हम बात करते हैं sir three comma minus one, पहला होता है एक्स और दूसरा होता है वाई। तो थ्री मेरा पॉजिटिव है तो मैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ चलूंगा, मैं चलूंगा पॉजिटिव एक्स एक्सिस की, that is three. तो ये मेरा थ्री रह गया ये आ गया मेरे पास थ्री। अब मैं बात करता हूं y, y में कौन सा आ रहा है मेरा? माइनस वन। क्या आ रहा है? Minus one. तो ये मेरी y axis है। सबसे पहले चलते हैं हम नेगेटिव y axis की तरफ। सबसे पहले हम चलते हैं नेगेटिव y axis में, फिर यहां पे देखिए ये रहा मेरा माइनस वन। ठीक है बेटा, तो अब यहां से एक थ्री से आप अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ऑब्जर्व करते हो और माइनस वन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ऑब्जर्व करते हो, तो ये दोनों यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यस और नो, दोनों यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं three comma minus one, three comma minus one, और ये मेरे कौन सा क्वाड्रेंट आ गया? फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। तो ये आ गया मेरे फोर्थ क्वाड्रेंट पे। किसमें आ गया? फोर्थ क्वाड्रेंट में। अब हम चलते हैं थर्ड पॉइंट पे, that is minus one, minus one comma zero. किसमें कर रहे हैं? माइनस वन कॉमा जीरो। तो देखिए क्लास, माइनस वन पहला हो गया एक्स और दूसरा हो गया वाई। अब हम बात करते हैं माइनस वन किस पे? एक्स एक्सिस पे। तो ये मेरी पॉजिटिव एक्सिस, ये मेरी नेगेटिव एक्सिस, तो ये रहा मेरा माइनस वन। चलो ठीक है, ओके सर, माइनस वन तो हमने प्लॉट कर दिया। अब हम बात करते हैं सर वाई एक्सिस पे जीरो को कहाँ पे ढूंढेंगे? जीरो एक ही जगह पे होता है, that is called as origin. तो देखिए क्लास, ये मेरा जीरो। अब आप देखिए यहाँ से एक ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए और यहाँ से एक ऐसे परपेंडिकुलर, तो मेरा पॉइंट रहेगा ये रहा, क्या रह गया? माइनस वन कॉमा जीरो। जब भी आपके पास जीरो आता है, जब भी आपके पास एक कोऑर्डिनेट जीरो रहता है, तो अगर वो जहां माइनस वन है तो minus one will be your answer, और अगर वाई पे मेरे रहता है माइनस टू तो minus two will be my answer. Okay class, तो ये मेरा बात करते हैं सर ये कौन सा क्वाड्रेंट है। सवाल उठता है सर ये मेरा कौन सा क्वाड्रेंट है, तो मैं फिर कहता हूं क्लास, अगर आपके कोई भी exam रहता है तो उस exam में ये इंपॉर्टेंट लगा दीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्यों है यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे आपके क्वाड्रेंट नहीं है, यहाँ पे कौन सी है आपकी एक्सेस है। देखिए ये मेरा सेकंड क्वाड्रेंट, ये मेरा थर्ड क्वाड्रेंट, ये मेरे उसके बीच में लाई कर रहा है। कहाँ लाई कर रहा है? बीच में। तो इसका आंसर क्वाड्रेंट में नहीं आएगा, इसका आंसर आएगा नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो इस थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा सर? नेगेटिव एक्स एक्सिस। ठीक है बेटा, ओके। अब मैं बात करता हूं सर वन कॉमा टू, किसकी बात कर रहा हूं? One comma two. Sir positive x axis पे वन चाहिए, ये लीजिए, और पॉजिटिव वाई एक्सिस पे टू चाहिए, ये लीजिए। यहां से ऐसे और यहां से ऐसे, दोनों कहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं? यहां पे। तो ये हो गए मेरे वन कॉमा टू, ये क्या हो गया मेरे वन कॉमा टू। ओके, अब मैं बात करता हूं मेरे last coordinates, that is minus three comma minus five, minus three comma minus five. तो देखिए क्लास, यहाँ पे हमें बिल्कुल थोड़ा आराम से ध्यान देके देखिएगा, माइनस थ्री कॉमा फाइव यानी negative x axis and negative y axis. तो पहले ये रही मेरी नेगेटिव एक्स एक्सिस पे माइनस थ्री, ये रहा सर, फिर नेगेटिव वाई एक्सिस पे मुझे चाहिए माइनस फाइव। दोनों से आप परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए, ये दोनों मेरे यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं and my answer is minus three comma minus five. ये मैंने सारे प्लॉट कर दिए और ये आ रहा है मेरा थर्ड क्वाड्रेंट। ये आ गया थर्ड क्वाड्रेंट, ये वन कॉमा टू आ गया मेरे फर्स्ट क्वाड्रेंट। ठीक है बेटा, इस तरीके से आपको जब ग्राफ में बोला जाए कि प्लॉट देम, तो आपको प्लॉट, जब भी क्वेश्चन के अंदर आपके पास आ जाए कि कार्टेशियन प्लेन पे या फिर ग्राफ पे उन्हें प्लॉट कीजिए, वेरीफाई कीजिए, तब तो आपको ग्राफ ड्रॉ करके उन्हें प्लॉट करना पड़ेगा। अगर आपके क्वेश्चन आता है एक मार्क्स का, अगर आपके क्वेश्चन आता है एक मार्क्स का, तो उसमें मुझे क्या करना है देखिएगा आप। ओके, अब इधर देखिए क्लास, इसमें आपको मैं शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं कि उसमें मुझे कैसे करना है। देखिएगा, ये मेरे पास मेरे ग्राफ क्वाड्रेंट है, ग्राफ के क्वाड्रेंट होते हैं आपके पास, ये होता है मेरा फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। ये शॉर्ट ट्रिक है, जब आपका क्वेश्चन एक या दो मार्क्स का हो तब आप इस तरीके से कर सकते हो। ये मेरी है पॉजिटिव एक्स एक्सिस और ये मेरी है पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये है मेरी नेगेटिव एक्स एक्सिस और ये है मेरी नेगेटिव वाई एक्सिस। ठीक है, तब आप देखिएगा यहाँ पे हमें क्या करना है। जैसे मान लीजिए मेरा कोई पॉइंट यहाँ पे है, जैसे मान लेते हैं मेरा कोई पॉइंट यहाँ पे है, यहाँ से एक परपेंडिकुलर गिराइए और यहाँ से एक परपेंडिकुलर गिराइए, तो आप देखोगे क्लास ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे जा रही है और ये पॉजिटिव वाई एक्सिस पे जा रही है। इसका मतलब अगर कोई क्वाड्रेंट मेरा दोनों पॉजिटिव है, अगर किसी के कोऑर्डिनेट, किसी भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट अगर दोनों पॉजिटिव है, तो आप बिना प्लॉट करके सीधा लिख दीजिए क्या कि सर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाया करेगा। किसमें लाया करेगा सर? टू कॉमा थ्री हो, फोर कॉमा फाइव हो, सेवन कॉमा एट हो, नाइन कॉमा टेन हो, ये सारे कोऑर्डिनेट्स मेरे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाए करेंगे। ठीक है, अब मैं बात करता हूं सेकंड क्वाड्रेंट में। तो देखिए क्लास, मान लीजिए मेरा एक पॉइंट, एक कोऑर्डिनेट यहाँ पे है, मैंने पहले यहाँ पे एक गिरा है, फिर एक यहाँ गिरा है। यहाँ देखिए आप मेरी एक्स एक्सिस है वो कौन सी आ रही है, नेगेटिव, तो यानी मेरा पहला एब्सिसा तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव, और मेरा जो वाई ऑर्डिनेट है वो क्या है, पॉजिटिव। तो क्लास जब भी आपके पास कोऑर्डिनेट्स में पहला नेगेटिव, पहला नेगेटिव that is abscissa आपका नेगेटिव हो और ऑर्डिनेट आपका पॉजिटिव हो, इसका मतलब क्वाड्रेंट जो कोऑर्डिनेट्स आपके रहेंगे नेगेटिव कॉमा पॉजिटिव रहता है, तो आपके पास ये कौन सा रहेगा, सेकेंड क्वाड्रेंट। कौन सा रहेगा, सेकेंड क्वाड्रेंट। एग्जांपल ले लेते हैं sir, minus two comma three, minus five comma seven, minus eight comma nine. ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं सर थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में कोई भी पॉइंट ले लीजिए, तो आप देखोगे सर एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस तो आ रही है नेगेटिव और वाई एक्सिस भी आ रही है नेगेटिव, ये मेरी क्या है नेगेटिव वाई एक्सिस और ये मेरी क्या है नेगेटिव एक्स एक्सिस, मतलब दोनों एक्सिस कैसी है नेगेटिव। तो इसमें मेरे क्या रहेगा नेगेटिव कॉमा नेगेटिव। इसका मतलब है मेरा एब्सिसा भी नेगेटिव है, ऑर्डिनेट भी नेगेटिव है। अगर इसके एग्जांपल की बात करते हैं minus two comma minus three, minus three comma minus five, minus seven comma minus eight, ये सारे कोऑर्डिनेट्स आप देखिए, ऑब्जर्व कीजिए कि इसके अंदर मेरे एब्सिसा और ऑर्डिनेट दोनों नेगेटिव होते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं सर फोर्थ क्वाड्रेंट में। ये लीजिए, एक मैंने गिरा है एक्स एक्सिस पे और एक मैंने गिरा है वाई एक्सिस पे। तो एक्स एक्सिस तो सर मेरे पॉजिटिव आ रही है और वाई एक्सिस मेरे क्या आ रही है, नेगेटिव आ रही है। अगर मेरे एब्सिसा पॉजिटिव हो और ऑर्डिनेट नेगेटिव हो, यानी पहला पॉजिटिव हो दूसरा नेगेटिव हो, तो क्या रहेगा, ये मेरे फोर्थ क्वाड्रेंट रहेगा। क्या रहेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट रहेगा। ठीक है बेटा, ओके। फिर अब हम बात करते हैं सर इसके एग्जाम्पल की बात कीजिए आप। एग्जाम्पल की अगर हम बात करते हैं सर, पहला पॉजिटिव ले लीजिए टू कॉमा दूसरा माइनस फाइव, क्या ले लोगे आप, टू कॉमा माइनस फाइव। अब हम बात करते हैं सर एक और example, three comma minus eight, nine comma minus two. ठीक है बेटा, तो ये चीज आपके सामने हो गई। तो इसका मतलब जब नेक्स्ट क्वेश्चन में कभी आपसे ऐसा पूछा जाए, ये मेरे पास कोऑर्डिनेट्स हैं और जल्दी से बताइए कि सर कौन से पॉज-, कौन से कौन से क्वाड्रेंट के अंदर कौन से कोऑर्डिनेट्स कौन से क्वाड्रेंट के अंदर लाई कर रहे हैं, तो सिंपल सा ये शॉर्ट ट्रिक लगाइए और आप सीधे आंसर दे दीजिए। ठीक है बेटा, ओके। ये ध्यान रखिए, मैं एक बार इसको रेड कलर से मार्क कर देता हूँ जिससे आपको पता रहे। पहला क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव, दूसरे में माइनस पॉजिटिव, तीसरे में माइनस माइनस और चौथे में प्लस माइनस। तो अब आपको क्लियरली विजिबल है सर कौन सा कोऑर्डिनेट्स कौन से क्वाड्रेंट के अंदर लाए करते हैं। ठीक है क्लास, तो इसके साथ हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये मेरा शॉर्टकट भी हो गया और हमारे प्लॉट वाला भी हमने कर लिया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दे रखा है बेटा, अगेन सेम क्वेश्चन को थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा रखा है और सिर्फ ये बोला गया आप प्लॉट कर दीजिए, मुझे और कोई दूसरी बात से मतलब नहीं है। तो इसमें दे रखा है plot the point x comma y given in the following table on the plane choosing suitable units of distance on the x axis. Okay, मैं मेरी स्केल बहुत सिंपल सी ले लेता हूं। स्केल मैंने ले ली on x axis 1 centimetre is equal to 1 unit and on y axis One centimetre is equal to one unit, मतलब मेरा एक ब्लॉक एक यूनिट को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा ग्राफ आपके भी जब आपके exam होते हैं तो आपको ग्राफ अलॉट किया जाता है। तो अब देखिए क्लास में आपको उसको प्लॉट करना, प्लॉट करना मैंने वैसे पहले सिखा दिया था, बट इस क्वेश्चन के अंदर वापस रिवाइज हो जाएगा। तो देखिएगा क्लास, यहाँ पे हमें क्या करना है। सबसे पहले हमें लेना है एक्स को लेना है। तो देखिए बेटा, ये मेरा एक क्वाड्रेंट है, ये मेरा एक कोऑर्डिनेट है, माइनस टू कॉमा एट। तो सबसे पहले एक्स एक्सिस पे माइनस टू पे जाते हैं, एक्स एक्सिस पे माइनस टू और वाई एक्सिस पे एट, यानी प्लस का एट, ये रहा। तो यहां से हम ऐसे आएंगे और यहां से हम ऐसे आएंगे। तो देखिए क्लास, ये आ गया मेरे माइनस टू कॉमा एट, ये क्या आ गया मेरे पास माइनस टू कॉमा एट। ठीक है बेटा, ओके। अब हम बात करते हैं sir minus one comma seven, minus one comma seven. तो देखिए क्लास, सबसे पहले एक्स एक्सिस पे आते हैं, नेगेटिव पे। सर ये रहा एक्स एक्सिस, नेगेटिव का माइनस वन, ओके सर कोई दिक्कत नहीं है। और वाई एक्सिस का सेवन, वाई एक्सिस पे पॉजिटिव सेवन, तो ये रहा यहाँ पे और यहाँ से ऐसे, तो ये आ गया मेरे पास माइनस वन कॉमा सेवन। ये क्या आ गया माइनस वन कॉमा सेवन। एक बात ध्यान से सुनिएगा क्लास, ये जो मैं आपको परपेंडिकुलर लाइन जो ड्रॉ करना सिखा रहा हूं, ये आपको ग्राफ में प्लॉट नहीं करनी है। ये मैं केवल आपको हिंट के लिए बता रहा हूं कि कौन सी लाइन कैसे स्ट्रेट जाके उसे इंटरसेक्ट कर रही है, आपको ये प्लॉट नहीं करनी है। ठीक है, अब मैं बात कर रहा हूं zero comma minus one point two five. तो सबसे पहले अपन बात करते हैं एक्स एक्सिस पे जीरो, ये रहा सर। फिर बात करते हैं सर वाई एक्सिस पे minus one point two five, तो ये रहा मेरा माइनस वन, ये रहा मेरा माइनस टू। ठीक है, तो देखिए क्लास, अब हम बात करते हैं इसकी minus one comma two point five, ये हो गया मेरे माइनस वन पॉइंट, देखिए बेटा ये हो गया मेरे, इसको थोड़ा जूम करके बताएंगे तो आपको आसानी से समझ आएगा। ये मेरा माइनस वन, ये मेरा माइनस वन, ये मेरा माइनस टू। अब इसके सेंटर में मेरे क्या लाया करेगा माइनस वन पॉइंट फाइव, और इसका भी अगर आधा देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन पॉइंट टू फाइव। तो ये जो मेरा कोऑर्डिनेट है ये मेरा कौन सा हो जाएगा zero comma minus one point two five. ठीक है बेटा, minus one point comma two five. Okay, अब हम बात करते हैं सर, हमारे पास नेक्स्ट आता है one comma three, one comma three. तो देखिए बेटा ये मेरा वन, ये मेरा ये मेरा वन और वाई एक्सिस से थ्री ये रहा, तो ये हो गया मेरे वन कॉमा थ्री, ये क्या हो गया मेरे वन कॉमा थ्री, ठीक है। फिर हम बात करते हैं थ्री कॉमा माइनस वन, ये मेरा लास्ट कोऑर्डिनेट है थ्री कॉमा माइनस वन। तो सर पहले होता है थ्री कॉमा माइनस वन, तो सर पहले मैं जाऊंगा एक्स एक्सिस के पॉजिटिव, ये रहा मेरा थ्री और ये रहा मेरा माइनस वन, क्योंकि ये वाई एक्सिस का नेगेटिव, ये मेरा यहाँ पे आएगा, तो ये हो गया थ्री कॉमा माइनस वन, ठीक है बेटा। इसके अंदर हमसे क्वाड्रेंट तो पूछे नहीं गए थे, इसके अंदर हमें प्रॉपरली स्केल सेट करने के लिए कहा गया था, प्रॉपरली ग्राफ प्लॉट करने के लिए बोला गया था, तो ये हमने ग्राफ प्लॉट कर लिया है। सो क्लास, अब मेरी बात अच्छे से सुनिएगा, ये चैप्टर हमारा बहुत सिंपल है, ये चैप्टर हमारा बहुत सिंपल है। इसके अंदर एक्सरसाइज 3.2 के अंदर से आने के क्वेश्चन के आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, और 3.3 और 3.2 बहुत ज़्यादा सिंपल ही है, इतना ईजी, बहुत ज़्यादा सिंपल है। ये आपके उन चैप्टर्स में से हैं जो सबसे इजी है और आप मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो ध्यान रखिएगा क्लास, ये जो हमारे COORDINATE GEOMETRY है ये सबसे बहुत इजी रहती है, इसको हमें अच्छे से सॉल्व करना है। बिल्कुल इसके अंदर तो मार्क्स कटने ही नहीं चाहिए, और अगर आप JAGRITI CLASSES के स्टूडेंट हो तो आपको बिल्कुल भी मार्क्स नहीं कटने चाहिए। कोई भी आपको डाउट हो तो हमेशा डाउट सॉल्व करें, प्रैक्टिस हमारी बहुत ज़रूरी है, ठीक है बेटा। So now it's time to say good bye, good day, take care.